नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel. दोस्तों JSSC PGT का फिजिक्स और केमिस्ट्री का जो रिजल्ट है इसके आधिकारिक वेबसाइट पर जारी हो चुका है मेरे भाई, आपको भी पता है। और 22 से 24 तक आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रक्रिया है ये चलना था, ठीक है, जो कि आज के डेट में आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रक्रिया है ये समाप्त हो गया है, मतलब समाप्त हो जाएगा। अब देखिए, जिन कैंडिडेट्स का अभी तक रिजल्ट नहीं आया है, जिन भाइयों का रिजल्ट अभी तक नहीं आया है, वो बहुत ही ज़्यादा सस्पेंस में है और ये जानने के लिए उत्सुक हैं कि सर फिजिक्स और केमिस्ट्री में जो रिजल्ट आया है फिजिक्स और केमिस्ट्री का, इसमें कितना कट ऑफ गया है, ठीक है, कितने सही प्रश्न करने वालों को लिया गया है। तो इस तरीके से बहुत से कमेंट्स हमारे पास देखने को मिल रहे थे। तो मेरे हमने क्या किया मेरे भाई कि हमने डेटा पोल करवाया, ठीक है, स्टूडेंट्स का डेटा पोल लिया। अब देखिए ये जो डेटा पोल है ये किस आधार पर है, किस तरीके से है, कितने कट ऑफ, कितना कट ऑफ गया है, कितना सही प्रश्न करने वालों को लिया गया है डीवी के लिए, तो सारी चीज़ों पर चर्चा करेंगे दोस्तों। आपको दिखाएंगे कि स्टूडेंट्स का जो डेटा पोल है ये किस तरीके से है, तो ये चीज़ आपको बताएंगे। और साथ ही साथ आपको बता दें कि आपके जो बचे हुए रिजल्ट्स हैं, जैसे आपके हिस्ट्री का रिजल्ट हो गया, बायो का हो गया, संस्कृत का हो गया, हिंदी का हो गया, तो इस तरीके से और भी जो रिजल्ट है आपके ये कब तक देखने को मिल सकता है, तो इसके बारे में भी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा मेरे भाई, ठीक है। तो लाइक वगैरह अगर आपने नहीं किया है वीडियो को तो कर दें, ये आपका काम है। और चैनल पर अगर पहली बार विजिट किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आइए एक एक करके सारे मुद्दे पर चर्चा करते हैं। सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि आपका जो स्टूडेंट्स का डेटा पोल है वो किस तरीके से है, कितना जो स्कोर है उनका गया है, किस तरीके से गया है। तो आइए सबसे पहले इसके बारे में समझ लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं कि आपका जो कट ऑफ है ये किस तरीके से देखने को मिल सकता है। तो मेरे भाई जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, JSSC PGT physics and chemistry में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाए गए अभ्यर्थी सही प्रश्न आपके कितने थे। अब देखिए वोटिंग जो है ये किस तरीके से हुआ है, आप यहाँ पे देख सकते हैं चार सौ बहत्तर कैंडिडेट्स ने वोट किया है इस चीज़ को, ठीक है। चार सौ बहत्तर कैंडिडेट्स ने कैंडिडेट्स ने वोट किया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं अस्सी से सौ प्रश्न वाले हैं इकतीस परसेंट, चौदह परसेंट है सौ से एक सौ दस, और वहीं अगर बात करें अठारह परसेंट है आपके एक सौ दस से एक सौ बीस वाले हैं, ठीक है, बाईस परसेंट है आपके एक सौ बीस से एक सौ तीस वाले हैं। तो कुछ इस तरीके से है दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और सोलह परसेंट है आपके एक सौ तीस वाले, ठीक। अब देखिए कुछ इस तरीके से आपका जो कट ऑफ है दोस्तों देखने को मिला है। अब मुद्दा ये है कि सर अस्सी से सौ जो आ, सही प्रश्न वाले हैं इनका जो सिलेक्शन हुआ है 80 से 100 वाले वालों का, ये कौन से कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो इसे बता पाना थोड़ा सा मुश्किल है दोस्तों। आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि जैसे अगर 80 से 100 है तो ये एकदम आप समझ सकते हैं कि जो निम्न निम्न श्रेणी के लोग होते हैं, निम्न कैटेगरी के जो लोग होते हैं उन्हीं का ये कट ऑफ है। जैसे मान लीजिए एससी हो गए, एसटी हो गए, तो उनका आप समझ सकते हैं। इनसे इससे थोड़ा सा ज़्यादा अगर गया है तो आप समझ सकते हैं ओबीसी वगैरह हो गए, E W E W S हो गए, यू आर हो गए। तो इस तरीके से आप जो है समझ सकते हैं इस चीज़ को, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से जो डेटा पोल है दोस्तों है, और लगातार हम जो है सर्वे कर रहे हैं, कुछ और जानकारियाँ मिलती है तो आप तक शेयर करेंगे। तो ऐसे में चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, जैसे ही कुछ और भी अपडेट से निकलते हैं और भी चीज़ें जो है सामने देखने को मिलती है तो आप तक शेयर करेंगे, ठीक है। समझ लेते हैं कि आपका जो कट ऑफ है ये किस तरीके से देखने को मिल सकता है। जो बचा हुआ सब्जेक्ट है आपका जो कट ऑफ है किस तरीके से देखने को मिल सकता है, तो आइए इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। जो सब्जेक्ट है आपका उसका जो कट ऑफ है आप यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके से जो आपका कट ऑफ है जा सकता है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब फिजिक्स और केमिस्ट्री का जितना कट ऑफ हमने बताया है दोस्तों उसके आसपास ही देखने को मिला है मेरे भाई, ठीक है। अगर आपको यकीन नहीं है तो आप पिछला वीडियो देख सकते हैं, वहाँ पर जितना कट ऑफ हमने बताया है उसके आसपास ही जो है आपका कट ऑफ देखने को मिला है। आप यहाँ पे देख सकते हैं हिस्ट्री का जो कट ऑफ है ये किस तरीके से देखने को मिल सकता है। अगर आप you are category से बिलोंग करते हैं 120 से 125 प्रश्न अगर आप, आपका सही है तो आपका हो जाएगा। बी सी वन की बात करें 118 से 123, एस सी कैटेगरी में रह सकता है 107 से 110, एस टी में रह सकता है 103 से 106, ई डब्ल्यू एस का कट ऑफ देख सकते हैं 118 से 122। और इकोनॉमिक्स का कट ऑफ आप यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके से जो कट ऑफ है दोस्तों आपका देखने को मिल सकता है, ठीक है। और जियोग्राफी का देख सकते हैं, कॉमर्स का देख सकते हैं, इंग्लिश का देख सकते हैं, और संस्कृत का कट ऑफ थोड़ा सा हाई गया है मेरे भाई, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके से जो कट ऑफ है देखने को मिल सकता है। बायो का कट ऑफ देख सकते हैं मेरे भाई कि बायो का जो कट ऑफ है ये किस तरीके से गया है। और मैथ का कट ऑफ देख सकते हैं आप यहाँ से। इस सब्जेक्ट का कट ऑफ जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हिंदी में जो कट ऑफ है किस तरीके से देखने को मिल सकता है, ठीक है। अब देखिए बी सी टू में आपका कोई भी कट ऑफ नहीं है, तो यहाँ पे कोई भी सीट नहीं है। जितने भी आ, आपको जितने भी कट ऑफ हमने बताया है, अगर आपको बी सी टू का कट ऑफ नहीं बताया गया है तो इसका मतलब समझ लीजिएगा कि वहाँ पर कोई भी आपका सीट नहीं था, ठीक है, इस वजह से कट ऑफ नहीं बताए गए हैं। तो मेरे भाई कुछ निम्न प्रकार से आपका जो कट ऑफ है देखने को मिल सकता है। अब देखिए मेरे भाई 22 से 24 तक आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है ये चलने वाला था, ठीक है, जो कि आज समाप्त हो रहा है। अब जो भाई 22 से 24 के बीच अगर नहीं करवा पाए हैं उनके लिए जो लास्ट ऑप्शन दिया गया है वो दिया गया है इकतीस दिसंबर, ठीक है। इकतीस दिसंबर को वो जो अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है करवा सकते हैं। इसके बाद जो है कोई भी समय आपका नहीं है, तो लास्ट डेट यही है आपका। पूरा का पूरा कोशिश कीजिए कि आज जो है अपना डीवी आप करवा लीजिए। अगर आपका नहीं हो पाता है आज किसी कारणवश या छूट जाता है तो आप जो है इकतीस दिसंबर को करवा सकते हैं, ठीक। तो कुछ इस तरीके की इन्फॉर्मेशन है मेरे भाई। अब देखिए कि कैंडिडेट्स जो है ये किस तरीके से गए हैं। अगर पहले दिन की बात करें, फिजिक्स की बात कर रहे हैं, ठीक है, फिजिक्स की बात कर रहे हैं तो पहले पहले दिन की अगर बात करें तो इसमें गए हैं दो सौ छब्बीस, ठीक है। और दूसरे दिन की अगर बात करें तो गए हैं दो सौ पाँच, और तीसरे दिन की अगर बात किया जाए तो गए हैं दो सौ तेईस, ठीक। और अगर टोटल सीट की फिजिक्स में तो तीन सौ पंचानवे टोटल आपके सीट थे, ठीक है। और अगर निकाला जाए पर सीट कंपटीशन तो यहाँ से आप पूरा कैलकुलेट करेंगे तो आपका बनेगा छः सौ चौवन, ठीक है। छः सौ चौवन कैंडिडेट्स आपके गए हैं डीवी में, फिजिक्स फिजिक्स के डीवी में। और तीन सौ पंचानवे से जब आप डिवाइड लगाएंगे तो जो आपका पर सीट कंपटीशन है ये बन रहा है वन पॉइंट सिक्स, ठीक है। कुछ इस तरीके से आपका जो पर सीट कंपटीशन है ये रहने वाला है। एक सीट पर आपका लगभग जो है इतना कंपटीशन देखने को मिला मिलेगा, ठीक है। और वहीं अगर बात करें हम केमिस्ट्री की, रसायन विज्ञान की, तो इसके बारे में थोड़ा सा आपको बता देते हैं। तो अगर बात करें रसायन विज्ञान की तो पहले दिन गए हैं आपके, पहले दिन आपके गए हैं एक सौ बावन, फिर गए हैं एक सौ अट्ठावन और फिर गए हैं दो सौ इकतालीस कैंडिडेट्स, ठीक है। तो यहाँ से अगर आप इसे कैलकुलेट करेंगे तो आपके बन रहे हैं पाँच सौ इक्यावन, ठीक है, पाँच सौ इक्यावन बनेंगे। और अगर टोटल वैकेंसी की बात किया जाए, रेगुलर टीजीटी बैकलॉग वगैरह सब अगर सभी का बात किया जाए तो तीन सौ बत्तीस है। आप यहाँ से जो है पर सीट कॉम्पिटिशन आप यहाँ से निकाल सकते हैं, ठीक। तो कुछ इस तरीके से। और कट ऑफ कितना गया है दोस्तों ये तो हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं वीडियो में। जो स्टूडेंट्स का डेटा पोल था वो उसी आधार पे था, ठीक है। कट ऑफ जो है कुछ उस प्रकार से आप समझ सकते हैं। तो कुछ इस तरीके की इन्फॉर्मेशन है मेरे भाई, और लगातार हम जो है सर्वे कर रहे हैं इसके बारे में, और कोई अगर जानकारियाँ मिलती है तो आप तक पहुंचाएंगे। अब देखिए बात कर लेते हैं रिजल्ट के बारे में कि सर जो फिजिक्स और केमिस्ट्री का रिजल्ट है ये तो जारी हो चुका है, अब बचा हुआ जो रिजल्ट है ये कब तक देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो अब देखिए बचे हुए रिजल्ट के बारे में आपको बताएं मेरे भाई, तो आपका जो रिजल्ट है ये बाईस से चौबीस के बीच में तो बिल्कुल नहीं आना था, जो कि आज का डेट है चौबीस तारीख, ठीक है। तो बाईस से चौबीस के बीच में बिल्कुल नहीं आना था, क्योंकि बाईस से चौबीस तक आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है ये चलता। अब इसके बाद जो है आपका रिजल्ट कभी भी जारी किया जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, आपका जो रिजल्ट है कभी भी जारी किया जा सकता है मेरे भाई, चाहे दो दिन में आ जाए या फिर चार दिन में आ जाए।
या फिर इकतीस तारीख इकतीस तारीख तक लग सकता है, इकतीस तारीख तक देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो कभी भी आपका जो रिजल्ट है ये जारी किया जा सकता है, पुष्टि नहीं हुई है, जैसे इसके बारे में पता चलता है तो आपको इन्फॉर्म करेंगे। लेकिन इतना मानकर चलिए कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन तो आपका हो चुका है फिजिक्स और केमिस्ट्री का, कभी भी आपका जो रिजल्ट है आपको इसके आधिकारिक वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगा। अब देखिए जितने कट ऑफ हमने बताया है दोस्तों आपको, अगर आपको लग रहा है कि सर आप कुछ भी कट ऑफ बता दिए होंगे तो ऐसा कुछ नहीं मेरे भाई, एनालिसिस किया गया कट ऑफ है, सारी चीज़ों को एनालिसिस किए हैं और ऑफ है कुछ उसी प्रकार से देखने को मिल सकता है दोस्तों, ठीक है। तो कुछ इस तरीके की इन्फॉर्मेशन थी दोस्तों जो अब तक शेयर करनी थी, हमने शेयर किया। वीडियो को लाइक नहीं किया मेरे भाई तो लाइक कर दें, और चैनल पर अगर पहली बार विजिट किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। जैसे ही रिजल्ट के बारे में कोई भी अपडेट आता है या फिर कोई भी रिजल्ट आपका जारी होता है तो सबसे पहले आपको इस चैनल पर देखने को मिल जाएगा। तो ऐसे में चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। अगर आपको कुछ डाउट्स होता है तो आप कमेंट्स करके पूछ सकते हैं हमसे। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।